सभी को नमस्कार। आज की हमारी वर्कशीट मेरे संग की औरतें, इसमें हमारा पहला प्रश्न है, लेखिका ने अपनी नानी को कभी नहीं देखा, फिर भी उनके व्यक्तित्व से क्यों प्रभावित थी? बार बार यह प्रश्न पूछ लिया जाता है। लेखिका ने अपनी नानी को कभी नहीं देखा, परंतु फिर भी उनके व्यक्तित्व से प्रभावित थी, क्योंकि उसकी नानी पारंपरिक, अनपढ़, पर्दानशीन होने के बावजूद भी स्वतंत्र विचारधारा रखती थी। अपनी मौत के विषय में जानकर स्वतंत्रता का जुनून रखने वाली इस महिला ने अपनी मर्यादा का उल्लंघन कर अपने पति को, पति के मित्र को अपनी बेटी की शादी की जिम्मेदारी सौंपी। उस समय के काल व परिस्थितियों के अनुरूप यह एक अनोखा निर्णय था, इसलिए अपनी माँ से ऐसी क्रांतिकारी नारी के विषय में सुन सुनकर लेखिका उनके समक्ष नतमस्तक हो जाती है, यानी सिर झुका लेती हैं। दूसरा प्रश्न है, लेखिका ने नानी की आज़ादी के आंदोलन में किस प्रकार की भागीदारी की? लेखिका की नानी आज़ादी के आंदोलन आंदोलनों में प्रत्यक्ष रूप से सहायक नहीं बनी। किसी भी क्रांति का अहम हिस्सा सिर्फ क्रांतिकारी ही नहीं, उसके संपर्क में आने वाले लोग तथा संबंधी भी होते हैं, यानी कि जो लोग साथ होते हैं वो भी होते हैं। दूसरे शब्दों में युद्ध का जयघोष करने वाले का भी अपना महत्व होता है। उसी तरह नानी अपनी स्वतंत्रता के रंग में रंगी हुई थी, इसलिए उन्होंने अपने पति के मित्र को, जो एक स्वतंत्रता सेनानी थे, अपनी कन्या के विवाह की जिम्मेदारी दे दी। ऐसा कर उन्होंने स्वतंत्रता की लाखों परवानों को अपनी श्रद्धा सुमन समर्पित कर दिए। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ जाएगा कि लेखिका की माँ परंपरा का निर्वाह न करते हुए भी सबके दिलों पर राज करती थी, इस कथन में क्या आलोक है? तो लेखिका की माँ के व्यक्तित्व की विशेषताएं लिखिए, यहाँ पर हमें बतानी है। और ये देखो, यहाँ लेखिका की माँ स्पष्ट वक्ता थी, दूसरे के रहस्य को रहस्य रखना जानती थी, साहित्य तथा संगीत में रुचि थी, उनकी साहित्य संगीत में रुचि थी। अपने स्वाभिमानी व्यक्तित्व, स्पष्टवादिता तथा विश्वसनीयता के कारण सबके दिलों पर राज किया करती थी। परिवार में उनके कथन का मान रखा जाता था, यानी कि जो वो कह दिया करती थी उस पर विचार किया जाता था।
उसके बाद देखो, लेखिका की दादी के घर के माहौल का शब्द चित्रों में में वर्णन लिखना है। हमें बताना है कि किस तरह से लेखिका की दादी जो थी वो घर के माहौल का उनका हमें बताना है, वर्णन करना है। यहाँ देखो, ये इसका जवाब आपको मिल रहा है कि लेखिका की दादी के घर में प्रत्येक व्यक्ति को अपना जीवन जीने की स्वतंत्रता थी। हर व्यक्ति अपने हिसाब से जीवन जी सकता था। और दूसरा क्या है, स्वतंत्र आचरण के कारण, स्वतंत्र आचरण के कारण प्रत्येक व्यक्ति का व्यक्ति का व्यक्तित्व उभर कर सामने आता था। दादी क्रांतिकारी विचारों की महिला थी। अपने ही घर की किसी लड़की को उन्होंने हीन भावना का कभी भी शिकार नहीं होने दिया। नारी उत्थान तथा स्त्रीवाद की हिमायती थी। हमेशा क्या चाहती थी कि नारियों को ऊंचा स्थान मिले, उत्थान मिले, उन्नति मिले। सहजता और सरलता से हर समस्या का समाधान वह निकाल लेती थी। उनके घर की बहू को काम ना करने पर भी कटु शब्दों द्वारा अपमानित नहीं होना पड़ता था। यानी कि लेखिका की माँ हमेशा पढ़ाई करती रहती थी, पढ़ती थी, लेकिन फिर भी उन्हें कोई भी बुरी बात कही नहीं जाती थी। ऐसे परिवेश में रहने वाला प्राणी निसंदेह संस्कारों और संस्कृति की गंगा में स्नान कर समाज का कल्याण करते हैं। ये लेखिका की दादी के घर का माहौल है। उसके बाद हमारा प्रश्न आ जाता है, यहाँ देखो, आप अपनी कल्पना से लिखो कि परदादी ने पतोहू के लिए पहले बच्चे के रूप में लड़की पैदा होने की मन्नत क्यों मांगी होगी। महादेवी वर्मा जैसी कवयित्री का प्रकट्य कैसे हुआ है, किस तरह से मन्नत मानी गई, ये इसमें बताया गया है। यहाँ देखिए स्क्रीन पर हमारे विचार अनुसार दादी ने पतोहू के लिए अपने बच्चे के रूप में लड़की इसलिए मांगी होगी, सारे कारण बताए हैं कि पहला, परदादी सबसे अलग सोच का परिचय देना चाहती होंगी। दूसरा, अपने क्रांतिकारी विचारों से दुनिया को परिचित करवाना चाहती होंगी। तीसरा, पुरुष प्रधान समाज में नारी का वर्चस्व स्थापित करना चाहती होंगी। चौथा, शायद वे खुद हीन भावना का शिकार रही होंगी, इसलिए नारी समाज को ऐसी रूढ़िवादिता से मुक्त करवाना चाहती होंगी। फिर है, परंपरा के अनुसार ये माना जाता है कि बेटी घर का सहारा होती है। फिर बेटी सबके प्रति प्रेम और सेवा का भाव रखती है और बेटी दोनों कुलों की लाज रखती है। कन्या का दान करने से माँ बाप को मोक्ष की प्राप्ति होती है, ये सोच करके उन्होंने मन्नत मानी होगी, हम ऐसा सोचते हैं।
उसके बाद हमारा प्रश्न आ रहा है कि डराने, धमकाने, उपदेश देने या दबाव डालने की जगह सहजता से किसी को भी सही राह पर लाया जा सकता है। यह उक्ति पूर्णतः सार्थक है क्योंकि सहजता से व्यक्ति किसी भी कार्य को आसानी से कर लेता है। यदि हम डांट फटकार के कार्य कराएँगे तो वह काम को करना नहीं चाहता है। दादी का उदाहरण यदि देखें तो दादी ने चोर को डराया था, धमकाया नहीं था, अपितु अपने निष्कपट और सहज भाव के द्वारा अपना मुँह वाला बेटा बना करके उसके जीवन भर खेती करने के लिए उसे बाध्य कर दिया। जो काम लाखों उपदेश नहीं कर पाए वो काम दादी के सहज और सरल व्यवहार ने करके दिखा दिया। यहाँ हम बता सकते हैं कि किस प्रकार से बच्चा पाठ याद नहीं करता तो फिल्म और गाने के द्वारा उसे याद करा दिया जाता है। और फिर हमारा ये प्रश्न आ जाता है कि शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है, इस दिशा में लेखिका के प्रयासों का उल्लेख हमें करना है। तो लेखिका जैसे शिक्षित व्यक्ति मानते हैं कि शिक्षा बच्चों का जन्मसिद्ध अधिकार है क्योंकि शिक्षा के द्वारा ही बच्चों का सर्वांगीण विकास संभव है। इसलिए सर्वांगीण विकास के लिए हमें क्या करना चाहिए? छोटे से कस्बे बागलकोट में स्कूल खुलवा करके अपना दायित्व निभाया। ये वाला प्रश्न आ जाता है कि उन्होंने कहाँ पर स्कूल खोला था, तो कहाँ पर खोला था? बागलकोट में। बागलकोट में ये प्रश्न ध्यान रखना। इसके लिए उन्हें कटु सत्य के साथ साथ आर्थिक परेशानियों का भी सामना करना पड़ा। कैथोलिक बिशप ने क्रिश्चियन संख्या कम होने के कारण लेखिका के समक्ष शर्त रखी कि उस क्षेत्र में स्कूल अगले सौ वर्षों तक चलना चाहिए। ऐसी अनीतिपूर्ण बातों के कारण लेखिका ने कुछ मेहनती और शिक्षा प्रेमी लोगों की मदद से अंग्रेजी, हिंदी और कन्नड़ पढ़ाने वाला प्राइमरी स्कूल खोला। कैसा स्कूल खोला? प्राइमरी स्कूल खोला उन्होंने। पाठ के आधार पर लिखिए कि जीवन में कैसे इंसानों को अधिक श्रद्धा भाव से देखा जाता है। तो जो व्यक्ति स्पष्टवादी होते हैं, जो सत्य की राह पर चलते हैं, परंपरा से हटकर कार्य करते हैं, निष्कपट भाव से दूसरों की मदद करते हैं, कर्तव्यनिष्ठ होते हैं और ऐसे व्यक्ति जो एक के रहस्य को दूसरे पर जाहिर नहीं होने देते, ऐसे लोगों का अधिक श्रद्धा उनके लिए होती है।
उसके बाद देखिए प्रश्न आ जाता है कि सच और अकेलेपन का मजा ही कुछ और है। इस कथन के आधार पर लेखिका की बहन और लेखिका की के व्यक्तित्व के बारे में हमें विचार बताने हैं। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज में रहते हुए भी अलग प्रकार का कार्य करता है। ये देखो, लेखिका की छोटी बहन रेनू लीक से हट करके कार्य करना पसंद किया करती थी, यानी कि कुछ अलग वह करना चाहा करती थी। वह सोचती थी कि मैं कुछ अलग करूँ, इसलिए गाड़ी होते हुए भी गाड़ी में नहीं बैठती थी। चुनौतियों को स्वीकार करना, जनरल थिमैया को पत्र लिख करके चित्र मंगवाना, तार्किक दृष्टि से जीवन के हर पहलू को देखना तथा स्पष्टवादिता के अलंकार से अलंकृत होना, यानी साफ बात करना। इसी स्वभाव के कारण बारिश में लबालब भरे पानी में सुनसान सड़कों पर चलते हुए वह विद्यालय पहुंचती थी। विद्यालय बंद होने पर बिना किसी शिकायत के लौट जाती थी। लेखिका ने तमाम परेशानियों के बावजूद स्कूल खोलने का निर्णय किया। बड़े-बड़े अधिकारियों से वह मिलती है। इस तरह से इस प्रश्न का यकीनन अकेला चना भी कयामत ला सकता है। उन्होंने कैसे काम किया कि अकेला व्यक्ति भी कयामत कर सकता है। यहाँ देखो, ये है आपका हमारी आज की वर्कशीट मेरे संग की औरतें, लिखा था महादेवी वर्मा जी ने और यहाँ पर सरिता धीर जी के द्वारा इसे बनाया गया है। Thank you for watching.